ओम सर्व पितृदेवताभ्यो नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। 20 सितंबर से 6 अक्टूबर तक पितृपक्ष रहेगा। पितृपक्ष में 8 राशियां बहुत ही भाग्यशाली हैं। वैसे तो सभी राशि वालों पर पितरों की कृपा रहेगी, लेकिन ग्रहण के हिसाब से 8 राशियां बहुत ही भाग्यशाली हैं जिनके 4 काम सिद्ध होंगे। पितृपक्ष जब प्रारंभ होता है तो प्रत्येक व्यक्ति का दायित्व होता है कि वह अपने पितरों की पूजा जरूर करें। अश्वनी कृष्ण पक्ष में दिवंगत अपने पितरों के निमित्त किए जाने वाले प्राय सभी श्राद्ध कर्म पार्वण श्राद्ध कहलाते हैं। श्राद्धों में अपने दिवंगत पूर्वजों की मृत्यु की तिथि अनुसार तिल, जौ, चावल, कुशा, गंगाजल सहित तर्पण एवं ब्राह्मण भोजन दान व गौग्रास देने से पितृ तृप्त होते हैं तथा श्राद्धकर्ता को आयु, संतान, पुत्र, धन, ज्ञान, स्वर्ग, मोक्ष आदि सुख प्राप्ति का आशीर्वाद देते हैं। जो कोई व्यक्ति जानबूझकर श्राद्ध नहीं करता, ध्यान देना है, जो कोई व्यक्ति जानबूझकर श्राद्ध नहीं करता वह शापग्रस्त, कितने दोष सहन करने पड़ते हैं ध्यान है, वह श्रापग्रस्त यानी पितरों का श्राप उसे लगता है, साथ ही उसको पितृदोष भी लग जाता है। अनेक प्रकार के कष्ट और पीड़ाओं से उसे सहना गुजरना पड़ता है, अनेक प्रकार की परेशानियों का सामना उसे करना पड़ जाता है। इसलिए ध्यान रखें कि पितरों का कार्य जरूर करना है। वही 28 सितंबर को महालक्ष्मी तथा 29 सितंबर को सौभाग्यवती स्त्रियां अपने सौभाग्य एवं संतान की दीर्घायु की कामना से व्रत करती हैं। वह जीवित पुत्र का व्रत होता है। 28 तारीख को महालक्ष्मी का व्रत है, 29 को पुत्र जीवक व्रत है। 6 अक्टूबर को सर्वपितृ श्राद्ध के दिन ज्ञात अज्ञात तिथियों में मृतक जनों के निमित्त श्राद्ध कर्म करने से पितरों की शांति तथा श्राद्धकर्ता के गृह में सुख शांति एवं पारिवारिक सौभाग्य में वृद्धि होती है। यानी 6 तारीख को जब लास्ट दिन रहेगा, जिस दिन अमावस्या रहेगी, तो उस दिन आप ज्ञात अज्ञात जो आपकी तिथियां हैं पितरों की, जो आपको याद हैं, जो याद नहीं है, सर्व पितृ श्राद्ध होता है। सभी पितरों के नाम से 7 पीढ़ी तक के पितर स्वीकार करते हैं। जो व्यक्ति अमावस्या के दिन सभी पितरों का श्राद्ध करता है उसके घर में सुख शांति, हर प्रकार का सुख उनको प्राप्त होता है। शास्त्र में मध्यम विशेषकर अपराह काल में श्राद्ध करने का विधान कहा गया है। इस दिन भोजन दान आदि के बाद गौग्रास एवं पीपल पर जल तिलांजलि करना शुभ होता है। इस दिन पितरों की पूजा करें। साथ ही प्रतिदिन श्राद्ध पक्ष में पीपल वृक्ष के नीचे आप हाथ में काले तिल लेकर के, कुशा लेकर के पितरों के नाम से तिलांजलि जरूर दें।
सायकाल गृह द्वार के बाहर दीप प्रज्वलित करके श्रद्धापूर्वक पितृ विसर्जन करना चाहिए और अमावस्या के दिन सायकाल को घर के द्वार पर दीपक जलावें। एक लोटे में जल भर करके आप दरवाजे से लेकर थोड़ी दूर तक पितरों को विदा करके आवें। तो पूर्णमासी से श्राद्ध प्रारंभ हो रहे हैं, हो चुके हैं और अमावस्या तक रहेंगे, छह तारीख तक। प्रतिदिन आप पितृ पूजा जरूर करें, कुछ भी हो जाए लेकिन पितृ पूजा आपको जरूर करनी है। अब मैं राशियों की जानकारी दूंगा, कौन सी राशि भाग्यशाली है। सबसे पहली जो राशि है mesh Rashi, विशेष ही भाग्यशाली है। mesh Rashi के छठे भाव में कन्या राशि में सूर्य और मंगल, सूर्य चंद्र बुध का योग जो बहुत ही अच्छा है, शत्रुओं पर विजय दिलाएगा। हर प्रकार के कार्य प्रारंभ होने शुरू हो जाएंगे, हर प्रकार के कार्यों में सहयोग मिलेगा और नौकरी, व्यापार, स्वास्थ्य में लाभ, वाहन आदि का सुख भी आपको प्राप्त होगा। दूसरी है vrashabh rashi, जिसके पंचम भाव में यह योग है, विशेष ही अच्छा योग है। उसके बाद में आपके भाग्य स्थान में और व्यापार स्थान का भी योग बहुत ही अच्छा है, जिससे आने वाले समय में आपको विशेष लाभ मिलने वाले हैं। पितृ पूजन करें, साथ ही पितृ मंत्र का जाप भी करें। ओम सर्व पितृ देवताभ्यो नमः, पितृगणाय विद्महे जगद्धारणे धीमहि तन्नो पितरो प्रचोदयात्। पितृ गायत्री मंत्र का जाप करें या पितरों के नाम से ही सादा मंत्र, बीज मंत्र का आप जाप करें। ओम सर्व पितृ देवताभ्यो नमः। इससे पितृ प्रसन्न होकर के आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। अगली जो राशि है वह विशेष ही लाभांतक है, Mithun Rashi, जिसका योग बहुत ही अच्छा है, व्यापार अच्छा चलेगा, माता पिता और घर वालों का भी सहयोग आपको प्राप्त होगा। अगली जो राशि है वह singh rashi, जिसके द्वितीय भाव में यह योग है। यह योग विशेष ही लाभांतक है, आपको धन का लाभ मिलेगा। साथ ही आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है कि कुछ परेशानियां भी बीच में आ सकती हैं, सोच समझ करके आपको प्रत्येक कार्य करना है। श्राद्ध पक्ष में कुछ नियमों का पालन भी किया जाता है। कुछ ऐसे कार्य होते हैं जिनको आपको नहीं करना है, रिलेशन नहीं बनाना है, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना है। पूरे श्राद्ध पक्ष में आपको रिलेशन नहीं बनाना है। साथ ही आपको झूठ बोलना, घर में मीट मांस का प्रयोग वर्जित माना जाता है। बुजुर्गों को अपमान, पितरों को अपशब्द कहना बिल्कुल भी वर्जित माना जाता है। ऐसा आपको भूल करके भी नहीं करना है। प्रतिदिन भगवान शिव की पूजा करनी है, इस बात का भी विशेष रूप से ध्यान रखना है। कन्या राशि, जिसका योग बहुत ही अच्छा है, कन्या राशि के साथ साथ वृश्चिक राशि बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है और साथ ही kumbh rashi का योग भी विशेष ही अच्छा है।
मीन राशि का भी योग अच्छा रहेगा, लेकिन इनका मध्यम है। तो ये जो राशियां हैं ये विशेष ही लाभान्वित रहने वाली हैं प्रत्येक कार्य में, क्योंकि इनके योग बहुत ही अच्छे हैं। बाकी राशियों को विशेष ध्यान रखना होगा, योग उनके भी अच्छे हैं, लेकिन गुरु नीच राशि के गए हुए हैं, तो धन का विशेष रूप से ध्यान रखना है। साथ ही कन्या राशि वालों को ध्यान भी रखना होगा कि आपके पंचम भाव में शनि और गुरु नीच के हैं, तो पूजा पाठ पर आपको विशेष रूप से ध्यान देना है। प्रतिदिन पितृ पक्ष में पितरों की पूजा, गौ माता की पूजा, साथ ही बुजुर्गों का सम्मान, और जब पितृ की तिथि आए तो उस तिथि पर आप ब्राह्मण भोजन जरूर कराएं। जो व्यक्ति जानबूझ करके यानी जानते हुए भी पितरों की पूजा नहीं करता है उसको अनेक प्रकार की परेशानियां सहन करनी पड़ती है। उसके घर में कलेश शुरू हो जाता है, लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं, संतान की प्राप्ति नहीं हो पाती है, धन प्राप्ति नहीं हो पाती है, धन आता है पानी की चला चला जाता है, घर में कोई ना कोई व्यक्ति बीमार रहता है या परेशानी आ जाती है। तो ऐसा कार्य आपको नहीं करना है। कर्म करने से भाग्य बदल जाता है, कर्म करने से ही आदमी के भाग्य की उन्नति होती है। और एक चीज का ध्यान रखें, जो आपने कर्म किया है वह भोगने से ही समाप्त होगा, चाहे आपने अच्छा किया है या बुरा किया है। तो कर्म भोगने से ही समाप्त होता है, बिना भोगे उसकी समाप्ति नहीं होती। इस बात का विशेष रूप से ध्यान करें। आप जैसा कर्म कर रहे हैं उसको आपको ही भोगना है। तो इसलिए कभी भी ऐसा कार्य ना करें जिससे आपको परेशानी हो। पितरों की पूजा जरूर करें, अपना दायित्व निभाएं और भगवान की पूजा भी करें। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।